गाइस फिर से घड़ी घूम के सही टाइम पे आ चुकी है और हफ्ते का दिन आ चुका है सैटरडे, और ऐसे में अब सैटरडे सैटरडे गाना चले या फिर मैं लेके आऊं WTF, एक ही बात है, because every Saturday we talk about tech दुनिया के सारे अपडेट्स। और आज इस WTF में ऐसी बहुत सारे इंटरेस्टिंग न्यूज हैं, काफी मजा आने वाला है। जल्दी से आगे बढ़ते हैं और पता लगाते हैं इन्हीं सब खबरों के बारे में। Namaskar Dosto, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Technical Guruji. चलिए शुरू करते हैं। गाइस पहली खबर की बात करें तो खबर कुछ ऐसी है जहां पे भैया किसी ने मतलब जलते पे नमक रगड़ दिया हो या फिर सीधा पेट्रोल ही छिड़क दिया हो, बिकॉज अभी जब से थ्रेड्स आए ना तब से चारों तरफ लड़ाइयां चल रही हैं ट्विटर की और थ्रेड्स की आपस में, मतलब कौन जीत रहा है कौन हार रहा है, क्या सब ट्रैक्शन चल रहा है। और ऐसे में अभी थ्रेड ने भैया बना लिया रिकॉर्ड और केवल सात दिनों के अंदर अंदर हंड्रेड मिलियन यूजर्स का पूरा बेस अपना कंप्लीट कर लिया। और मिस्टर जुकरबर्ग ने इसी के बारे में समाचार डाला अपने ट्विटर पोस्ट के ऊपर। मतलब you know आपके घर में कोई मेडल जीत के आया और आपके सामने चमकाए अगर, तो वो कुछ ऐसी बात हो गई, बिकॉज इलॉन मस्क भैया ने जो है प्लेटफॉर्म खोल रखा है सबके लिए, तो ऐसे में वहीं पे आके खबर दी मिस्टर जुकरबर्ग ने थ्रेड्स के बारे में। और अभी काफी ज्यादा you know माहौल गरम गरम सा है, समझ नहीं आ रहा है एग्जैक्टली कि आगे फ्यूचर में क्या होने वाला है।
इन दोनों के लफड़े पे मेरे को क्यों फंसा के रखा है? उठा ले रे बाबा, उठा ले। मेरे को नहीं रे, इन दोनों को उठा ले।
वैसे इसी के बीच आपको बता दूं, एक थोड़ी सी राहत के साथ मिली है, क्योंकि अभी तक सीन ऐसा था कि आपने एक बार थ्रेड पे अकाउंट बनाया तो ना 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 वापस नहीं जा सकते हो। अगर आपको वापस जाना है, अगर आपको अकाउंट डिलीट करना है तो साथ में इंस्टाग्राम का अकाउंट भी डिलीट करना पड़ेगा। बट अभी आप ये बिना you know Instagram delete किए भी थ्रेड छोड़ सकते हैं, ऐसा एक ऑप्शन है। तो मतलब you know things would be in control I think. And जहां तक हम बात करते हैं कंट्रोल की, व्हाट्सएप में आपको नए फीचर्स मिलने वाले हैं आपके चैट्स में कुछ फिल्टर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आप अपनी चैट्स को और ज्यादा कंट्रोल में अब रख पाएंगे इन्हीं नए ऑप्शंस के साथ में। वैसे देखो यार, बचपन से सुनते हुए आए हैं शर्मा जी का बेटा नंबर वन, देखो शर्मा जी के बेटे को, तो लगता है टेक दुनिया में ना सब लोग समझते हैं कि शर्मा जी का बेटा है एप्पल,
शर्मा जी का बेटा ओलंपिक्स में भाग ले रहा है, ओलंपिक्स में।
क्योंकि जिस तरीके से एप्पल लीड लेता है ना हर मामले में, ये quite obvious you know just to see कि what all Apple is developing. जहां पे हम बात करते हैं नए प्रोडक्ट्स की, तो हमको दोस्तों मिलने वाले हैं नए नए iPads with micro LED screens. अगले साल ये काम शायद एप्पल कर लेगा। और इसी के साथ साथ हमको मिलने वाले हैं folding products, basically folding iPad और folding MacBooks, no folding screens वाले। ये काम होगा दो हज़ार पच्चीस में और मार्केट में आएंगे दो हज़ार छब्बीस में। अभी बहुत देरी है बट अनाउंसमेंट ही बहुत है या लीक ही बहुत है, और भैया चारों तरफ डेफिनेटली अफरा तफरी मची होगी टेक दुनिया में। इसके अलावा गाइस यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो खैर चलो बड़े बड़े शहरों में छोटी छोटी गलतियां भी हो जाती हैं, तो ऐसे में एक गलती से मिस्टेक हो गया और एप्पल ने अभी एक अपना नया अपडेट लगाया था, बट उसी को इंस्टेंटली हटाना पड़ गया बिकॉज उसके बाद मैक ओएस और आपका आईफोन वगैरह में सफारी ब्राउजर में व्हाट्सएप या मतलब you know ऐसी कुछ वेबसाइट जूम वगैरह वो काम नहीं कर रही थी। तो अभी लेकिन ऑल इज वेल। वैसे क्या आपने अपडेट किया था क्या, नीचे कमेंट करते हुए जरूर बताना। Guys multiple updates from Google, जहां पे अभी गूगल ने एक तो सबसे पहले कैलेंडर के अंदर लोकेशन ऐड करने का ऑप्शन डाल दिया, तो मतलब आपको आपका कैलेंडर काफी अच्छे से कस्टमाइज मिलेगा बेसिस ऑफ कि आप कब कहां क्या हैं, आपके अपॉइंटमेंट्स कब कहां कैसे चल रहे हैं।
इसके अलावा यहाँ पे अभी एक नई टेंसर चिप की बात भी हम कर रहे हैं, Tensor G five you know precisely, और ये थ्री नैनोमीटर्स के ऊपर बेस्ड होगी। अब जिस तरीके से गूगल के पिक्सल फोन्स लीक होते हैं, लगता है इस तरीके से टेंसर चिप की भी लीकेज बहुत पहले से शुरू हो गई है। एग्जैक्टली let's see कि भैया गूगल क्या चीजें अचीव करेगा। वैसे गूगल से याद आया, आपने अक्सर ना किसी ना किसी बीमारी के सिम्टम्स को गूगल पे सर्च किया होगा और एट the end आपको मालूम चलता है कि आपको क्या हुआ है। तो सबसे पहले गूगल पे भैया लगभग हर चौथी चीज़ का जो रिजल्ट है वो कैंसर के नाम पे आता है और बंदा वहीं पे घबरा जाता है कि भैया कहीं मुझे तो कैंसर नहीं हो गया है। बट अब लगता है कि चीज़ें काफ़ी अच्छी होने वाली है because Google is investing a lot in their med AI. और अब जब आप कुछ सिम्टम्स वगैरह सर्च करेंगे तो Google might tell you precisely कि एग्जैक्टली इन सिम्टम्स का मतलब क्या है।
It aches me immensely to inform you that you have a cluster of swollen tissues in your anal region.
अरे है तुम्हें।
भाई देखो कोलैब करो तो ऐसा करो कि चार लोगों को भी फायदा पहुंचे। शायद ये सोचते हुए ना सैमसंग और मीडियाटेक ने आपस में मिलकर कोलैब किया बिकॉज दोनों ने मिलके डेवलप कर लिया है फाइव जी स्टैंडअलोन नेटवर्क। मतलब इस नेटवर्क को यूज करके चार लोग वीडियो गेम खेल पाएंगे, चार लोग आपस में जो है वो कमेंटबाजी कर पाएंगे और चार लोग जो वो चार बातें करते हैं वो भी कर पाएंगे।
मिलजुल कर कोशिश करते हैं, जिसका नसीब अच्छा होगा पटाखा उसे ही मिलेगा।
हाँ, बाकी के फूट लेंगे बिना तकरार किए। बोलो मंजूर है?
सही है, बिल्कुल बिल्कुल मंजूर।
मंजूर है? चलो हाथ
चलो।
तो शायद you know in future let's see कि how exactly this collaboration between Samsung and MediaTek you know turns out to be और हमें इससे क्या फायदा मिलता है। वैसे हम भी तो वो चार लोग ही हैं। इसी के साथ दोस्तों यहाँ पे अभी सैमसंग की थोड़ी चार मुश्किलें भी बढ़ गई हैं बिकॉज लीक हो गया है सैमसंग के Z Fold 5 और Z Flip 5 की डमीज और बेसिकली एक फर्स्ट लुक। और भाई जहां से भी लीक हुआ है ना, I am sure यहाँ पे किसी न किसी की तो नौकरी जाएगी बहुत ही बड़े स्केल पे, बिकॉज जो ये डिवाइसेस लीक हुए हैं इसके ऊपर नंबर क्लियरली विजिबल है which is easily trackable you know Samsung के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो जिस भी इंसान को इशू किया था या जो भी था भाई वो तो बहुत बड़ी मुसीबत में हो गया है। बट देन अगेन टेक दुनिया है, लीक्स तो बहुत ज़्यादा आते रहते हैं। अभी हमको वेट करना है ट्वेंटी सिक्स का just to see officially what all Samsung is bringing on to the table. Guys एक रियल लाइफ सिनेरियो की बात करते हैं। ऐसे में दिल्ली का एक नौजवान लड़का जब दिन भर की मेहनत के बाद थका रहा घर पहुंचता है और उसको जानना होता है देश भर का हाल, तो वो ऑन करता है टीवी न्यूज चैनल और वहां पे एक सुंदर सी एंकर के जो लुक्स हैं उसने उसको मोह लिया और वो न्यूज के माया जाल में खो गया। लेकिन उसको बाद में मालूम चला कि वो तो एक एआई एंकर है। मतलब जी हाँ गाइस, अभी ऐसा ही हो रहा है India में, you know OTV channel के ऊपर पहली एआई एंकर आ चुकी है, इसका नाम है लीजा और ये आपको खबरें सुनाने वाली हैं। मतलब यू नो आपको लगता है कि कोई इंसान है, बट इंसान नहीं है, it's all machine, because machine हमारे चारों तरफ है। एक मिनट में न्यूज ऑन, एक मिनट में न्यूज ऑफ, सारे काम कर सकते हैं with the power of AI. और वैसे डर लगता है कि यार ये चीज अगर फ्यूचर में और ज्यादा फैल जाए तो आज जो लोग लड़कों के चक्कर में फंस जाते हैं भैया, जो प्रिया बन के बात कर रहे होते हैं और वहां पे स्कैम हो जाता है, सोचो जब एआई वाले आ जाएंगे और जमताड़ा वालों के पास में अगर स्कीम पहुंच गई तो वो किस लेवल पे स्कैम कर सकते हैं। Just think about it. Guys finally we got something from the world of Nothing, because Nothing ने लॉन्च कर दिया इस हफ्ते अपना Nothing Phone (2). I mean सब लोग इसका इंतजार कर रहे थे and now now you know with full details how the phone 2 looks with all the features. I mean it's definitely an improvement अगर हम देखें यू नो फोन वाले कंपैरिजन में। लेकिन मजे की बात, इंप्रूवमेंट नथिंग ने किया है अभी अपनी सर्विस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, और ऐसे में India में बेंगलोर शहर में अपना पहला You know service centre जो है वो नथिंग ने ओपन कर लिया है। कंपनी ऑपरेटेड you know वैसे तो और भी सर्विस सेंटर्स हैं नथिंग के पूरे देश भर में, बट अभी शुरुआत हो गई है अपने खुद के सर्विस सेंटर के साथ इन the city of Bangalore. आगे देखते हैं कि कैसे ये और ज्यादा फैलता है। और वैसे आपका फीडबैक क्या है नथिंग के बारे में, नीचे कमेंट करते हुए जरूर बताना। और गिव अवे चल रहा है अभी और बस कुछ चंद मिनट चंद घंटे बाकी होंगे, तो पार्टिसिपेट कर लेना, क्या पता आप में से किन्हीं पांच लकी व्यूअर्स को मिल जाए Nothing Phone 2। Guys speaking about the last news, but मैंने सबसे बड़ी खबर को सबसे लास्ट के लिए बचा के रखा था, which is about ISRO Chandrayaan 3। Guys successfully launch हो गया है हमारा ये brand new moon mission ISRO की तरफ से। और यहाँ पे अगर ये मिशन पूरा सक्सेसफुल हो जाता है, जो कि हमको पूरा भरोसा है कि हो ही जाएगा, तो India बन जाएगा fourth country to reach moon, मतलब चांद की सतह पे पहुंचने वाला दुनिया का चौथा देश। और यार ये एक बहुत ही प्राउड की बात है। इससे पहले in the past ISRO has you know kind of launch Chandrayaan 1, Chandrayaan 2। अभी हम बात करें Chandrayaan 3 के लॉन्च की, लॉन्च तो बिल्कुल सही हो चुका है and we all hope and we all kind of you know are really proud about it. ISRO जिस तरीके से ये काम आगे लेके और आ रहा है फ्यूचर में, अभी हम वेट कर रहे हैं बस गगनयान का और बाकी इसरो मिशन का। आपको इसके बारे में क्या फील होता है और क्या आप कभी इसरो के रॉकेट में बैठ के स्पेस में आना पसंद करेंगे, नीचे कमेंट करते हुए जरूर बताना। तो गाइस I am sure आपको हर बार की तरह इस बार मजा आया होगा आपके फेवरेट WTF episode में, और आपको मिल गई होगी सारी जानकारी जो भी थी Tech दुनिया की हलचल के बारे में। I am sure कि आपको ऐसे मजा मिलता रहे, उसके लिए आपको सिर्फ करना पड़ेगा चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर, और इंतजार करना पड़ेगा अगले हफ्ते, क्योंकि मैं आपसे मिलने वाला हूं नेक्स्ट वीक। फिलहाल में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।